यदि आप वही हमेशा वाले पकोड़े खाकर बोर हो गए हैं और आपको कुछ स्पेशल खाने का मन कर रहा है तो आलू और चावल की ये यूनिक रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगी।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं निर्मला। मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है।
इसके लिए मैंने 1 कप चावल को 1 घंटे पहले ही पानी में भिगो दिया था। अब ये अच्छे से भीग चुका है, तो जब चावल को तोड़ रहे हैं तो ये आसानी से टूट रहा है। भिगोते समय इसमें जो भी एक्स्ट्रा पानी है उसे हम हटा देंगे, क्योंकि इतना सारा पानी हमें चावल को ग्राइंड करते समय नहीं चाहिए, वरना बैटर बहुत ही पतला हो जाएगा। तो ये जितना भी एक्स्ट्रा पानी था मैंने निकाल कर साइड में कर दिया है और अब एक ग्राइंडर जार में इन चावल को ट्रांसफ़र करके ग्राइंड कर लें। यहाँ पर मैं आपको बता देती हूँ, यदि आप झटपट ये नाश्ता बनाना चाह रहे हैं और आपके पास चावल भिगोने का समय नहीं है तो आप रेडीमेड चावल के आटे का इस्तेमाल करके ये नाश्ता बना सकते हैं। तो ये हमने भीगे हुए चावलों का बैटर बना करके तैयार कर लिया है। जब चावल भीग जाते हैं तो बहुत ही सॉफ्ट हो जाते हैं, इससे आसानी से इसका बैटर तैयार किया जा सकता है। एक बाउल के अंदर इस बैटर को ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसी के साथ हम इसमें 1/4 कप सूजी भी ऐड कर लेंगे। सूजी डालने से ये नाश्ता और भी ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा और बैटर ज़्यादा पतला नहीं होगा। तो यहाँ पर बैटर के अंदर सूजी को भी बढ़िया से मिक्स कर लिया है। सूजी यहाँ पर जब तक फूल रही है तब तक हम बाकी तैयारी कर लेंगे। इस नाश्ते को बनाने के लिए हम उबले हुए आलू का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर मैंने 3 मीडियम साइज के उबले आलू लिए हैं। आलू को 3 सीटी लगाकर कुकर में उबाल लिया है और अब इन्हें एक कद्दूकस की सहायता से ऐसे कद्दूकस कर लेंगे। ऐसा करने से आलू के कोई बड़े टुकड़े नहीं रहेंगे। इस रेसिपी को बनाने के लिए आलू को उबालने के बाद उन्हें अच्छे से ठंडा करके ही इस्तेमाल करें। अब ये कद्दूकस किए हुए आलू इसी बोल के अंदर ट्रांसफ़र कर लेंगे। आलू हमने डाल दिए हैं और अब हम कुछ सब्जियां और काट करके तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने 3 मीडियम साइज की गाजर ली हैं। तो गाजर के बड़े टुकड़े ना रहें, इसके लिए मैं गाजर को कद्दूकस करके ही ले रही हूँ। यदि आपके पास चॉपर है तो गाजर को एकदम फाइन काट करके ले सकते हैं। और अब ये हरी मिर्च भी काट करके तैयार कर लेंगे। यदि बच्चों के लिए ये नाश्ता बना रहे हैं और हरी मिर्च को आप स्किप करना चाहते हैं तो इसे टोटली अवॉइड किया जा सकता है। आप इसकी जगह काली मिर्च का पाउडर इस्तेमाल करें। और इसी तरह से कुछ धनिया पत्ती भी मैं बारीक काट करके ले लूँगी। यहाँ पर फ्रेंड्स, यदि ये रेसिपी आपको पसंद आ रही है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।
यदि ऐसी और भी रेसिपीज़ आप मेरे द्वारा जानना चाहते हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें और जो बेल आइकन का बटन दिया गया है उसे भी क्लिक करें ताकि जो भी नया वीडियो मैं पोस्ट करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। यहाँ पर मैंने 2 मीडियम साइज़ के प्याज भी बारीक काट करके ले लिए हैं और अब सारी सब्जियों को इसी बोल के अंदर ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब इसमें फ्लेवर के लिए हम कुछ इंग्रेडिएंट और ऐड कर लेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं ले रही हूँ ये अदरक और लहसुन का पेस्ट। यदि आप लहसुन नहीं खाते हैं तो लहसुन के पेस्ट को टोटली अवॉइड कर सकते हैं और सिर्फ अदरक के पेस्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी के साथ मैंने एक छोटी चम्मच रेड चिली फ्लेक्स को पानी में भिगो दिया था। पानी में भिगोने से जो रेड चिली फ्लेक्स होते हैं वो फूल जाते हैं तो तीखापन भी कम हो जाता है। बीज ऊपर आ जाते हैं तो वो बीज मैंने हटा दिए हैं, इससे भी तीखापन कम हो जाएगा और दूसरा फ्राई करते समय ये जल्दी से जलेंगे नहीं। बच्चों को पिज़्ज़ा जैसी चीज़ें बहुत पसंद आती है तो उनके फ्लेवर को भी ध्यान में रखते हुए इसमें हम एक छोटी चम्मच मिक्स्ड हर्ब्स का इस्तेमाल करेंगे और इसी तरह से एक छोटी चम्मच पिज़्ज़ा सीजनिंग का भी इस्तेमाल कर लेंगे। तो इससे बच्चों को इस नाश्ते का फ्लेवर बहुत ही अच्छा लगेगा। अब स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। साथ ही जो ये नाश्ता है वो ज़्यादा हार्ड ना हो इसके लिए इसमें एक छोटी चम्मच बेकिंग पाउडर का इस्तेमाल करेंगे। और बस अब सारी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स कर लेते हैं। यदि आपके पास पहले से ही उबले हुए आलू और भीगे हुए चावल रखे हैं फिर तो ये नाश्ता आपको बनाने में सिर्फ 15 से 20 मिनट का समय लगेगा। यहाँ पर बैटर की कंसिस्टेंसी एडजस्ट करने के लिए मैंने इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर लिया है, लेकिन ध्यान रखें कि पानी एक साथ ज़्यादा ना डालें। हमें गाढ़ा बैटर ही बनाकर तैयार करना है और ये जो सब्जियां हैं वो भी धीरे धीरे पानी छोड़ेंगी तो बैटर धीरे धीरे लूज़ हो जाएगा। तो इस तरह की थिक कंसिस्टेंसी का बैटर बनाकर हमें तैयार करना है। अब कोई भी आप इस तरह का जार ले लें, गिलास ले लें या फिर चौड़े साइज का मग्गा ले लें और इसमें इस तरह का ये कोन रखकर इसमें इस बैटर को भर लें। ये जो कोन मैंने इस्तेमाल किया है इसे पाइपिंग बैग कहते हैं और केक की आइसिंग करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। यदि आपके पास ये नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई भी प्लास्टिक की थैली का आप इस्तेमाल कर सकते हैं कोन के लिए। बैटर से मैंने इसे अच्छे से भर लिया है और जब हम इसे प्रेस करें तो बैटर ऊपर की साइड ना निकले, इसके लिए हम क्या करेंगे, इसे एक इलास्टिक से पैक कर देंगे। तो यहाँ पर बढ़िया से मैंने इलास्टिक इस पर लगा दिया है। तो अब ये जो कोन है बहुत ही अच्छे से हमने भर लिया है। मैंने पूरा बैटर अभी नहीं डाला है, जब ये बैटर ख़त्म हो जाएगा तो बाकी बैटर हम दोबारा इसमें फिल कर लेंगे। अब एक कैंची से इसे काट लेंगे और जितनी मोटी पतली साइज की आप इससे ये पकोड़े या कह सकते हैं इन्हें कुरकुरे बनाना चाहते हैं उस साइज के बना लें।
ये बैटर बहुत ही आसानी से इस तरह से गिर जाएगा, ना ही आपके हाथ गंदे होंगे, ना ही आपको तेल के छींटे लगेंगे। यदि बैटर ज़्यादा ही गाढ़ा है और पाइपिंग बैग से नहीं निकल रहा है तब आप कैंची से इसे कट कर सकते हैं। इन पकौड़ों को आप हाई फ्लेम पर ही फ्राई करें। हाई फ्लेम पर फ्राई करने से ना ही ये ज़्यादा मात्रा में ऑयल को अब्सॉर्ब करेंगे और फटाफट से फ्राई भी हो जाएंगे। तो देखिए कितने कलरफुल और क्रिस्पी पकौड़े बनकर तैयार हुए हैं, वो भी बिना हाथ गंदे किए हुए। इन्हें हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में और सेम तरीके से बाकी बैटर से भी पकौड़े बनाकर मैं तैयार कर लूँगी। अब यदि आप इन्हें पकौड़े न बनाकर कुरकुरे शेप में बनाना चाहते हैं तो इस तरह का फ्लैट पैन लेकर उसमें थोड़ा तेल डालें और फिर इन्हें इस तरह की लंबी साइज में बना करके तैयार कर लें। तो ये भी देखने में बहुत अच्छे लगते हैं और बच्चों को तो कुरकुरे वैसे ही बहुत पसंद आते हैं। तो ये हमने सारा नाश्ता बना करके तैयार कर लिया है। बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी नाश्ता बन करके तैयार हुआ है। ये लंबे समय तक ऐसे ही क्रिस्पी बने रहते हैं। तो यदि घर पर कोई पार्टी हो तो आप इन्हें बनाकर सर्व कर सकते हैं। चलिए मैं फिर से मिलूंगी आपको एक ऐसी और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।